नमस्कार दोस्तों, मल्टी टेक यूटूब चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों आज मैं एक नई वीडियो के साथ आया है जो मेरे पास एक 32 इंची का टीवी आया है जो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सैमसंग का है तो दोस्तों अभी आपको इसमें प्रॉब्लम क्या है सबसे पहले इसको देखते हैं किसमें प्रॉब्लम क्या है तो दोस्तों देखिए ये पावर हमने दे दिया और आप देख सकते हैं इसको अन भी किया तो इसमें पिक्चर नहीं आ रहा है बट देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें light आ रही है आप देखिए देखिए light आ रही है पतलब इसका backlight सही है और इस no picture का ईशु है तो छली आएए देखते हैं दोस्तों यह कौन सा model है और कौन सा set है यह आपको सारी चीज step by step दिखाएंगे तो दोस्तोँ इस जैनल पे इस वीडियो पे बने रहे और आपको अगर इस जैनल पे नया है तो सस्क्राइब कर लीजे लाइक कर लीजे कोमेंट करके हमको बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा ठीक है दोस्तो तो चली आएए देखते हैं दोस्तों देखिए यह सेट कहां का है यह विदेश का सेट है एजिप्ट का है आप इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं दोस्तों यू ए थर्टी टू जे फोर थिरी जीरो थिरी जीरो एम ठीक है दोस्तों चलिए आईए देखते हैं दोस्तों एक चीज इसमें बता दें हैं आपको इसमें स्कुरू खोलने के लिए कहीं नहीं रहता है यह केवल लॉक पे आपको सैमसंग कंपनी ने बनाया है इसको तो चलि सORA जिए दोस्तों तो सब्स्तों कि तो सबसे पहले क्या करेंगे कि सबसे पहले इत्मिनां से सारा इतना भी न होका है कौन-कौन सी वोल्टेज इसपे सप्लाई आती है कौन-कौन सी वल्टि है यह सारी चीज सबसे पहले चेक करना होता है ठीक है दोस्तो तो देखिए आपको सबसे पहले हम दिखाते हैं इसमें 12 वोल्ट सप्लाई यह फ्यूज जो है आपका LVDS ले देखिए आप देख सकते है दोस्तों यहां बिल्कुल supply ओके है ठीक है अब आप देखते हैं दोस्तों इसमें और भी supply हम चेक करेंगे VGH, ABDDA और VGL यह बन रहा है और नहीं बन रहा है नहीं दोस्तों यह अरी यह आप देख सकते हैं दोस्तों यह पैनल जो एक मॉस्टेट है यहां जली हुई है यह जो जली हुई है देखिए पूरा हीट भी कर रहा है कि दोस्तों यह हइड भी कर रहा है तो इसमें आगे देखते हैं कि आखिरी यह क्यों जला और क्या कारण है तो सबसे पहले ही पहले हम जितना डर्ट है पहले इसको साफ कर लें ठीक है दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें कुछ डर्ट है तो इसको पहले हम इसको साफ कर लें अब इसको देखते हैं दोस्तों देखिए यहां एक MOSFET जो है जला हुआ है तो इसमें और क्या प्राप्बलम है इसको आगे भी जाच करके देख करके और आपको दिखाएंगे ठीक है दोस्तों आप इसका पैनल नंबर भी आप देख सकते हैं तेकि हम जूम करके दिखाने का प्रयास कर रहा हूं ठीक है दोस्तों यह देखिए देखिए यहां जो है यह आपको HV320WHB यह इसका पैनल जो इसमें लगा हुआ है यह डबल कॉफ का है अब देख सकते हैं दोस्तों यह डबल कॉफ है तो इसमें सबसे पहले तहों में यह नजर आया कि यह जला हुआ है अब आगे देखते हैं कि इसमें और क्या प्रॉबलम हो सकता है उसको चेंज करने के बाद ठीक है दोस्तों तो दोस्तों देखिए आपको दिखा रहे हैं देखिए एक इसमें से ये आपको देखे हैं पहले भी जल चुका था यहां का एक ट्रांजिस्टर है और ये एक कैपेसीटर भी आप देख सकते हैं ये सौट है देखिए दोस्तों एक कैपेसीटर है यहां यहां यह सौट मिला ठीक है, तो देखिए दोस्तों, अब इसको कैसे हम पता कियें, कि यह यहां कौन सा ट्रांजिस्टर लगेगा, देखिए, पहले से हम एक एसकेलर बोर्ड लगके हैं, जो इसमें से हम यहां से इसको निकाल करके, आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको पूरा डिटेल दिखा देखिए, देख सकते हैं, यहां से हम इसका यह ट्रांजिस्टर निकाल करके, और हमने यहां लगाया, देखिए, यहां लिखा हुआ, आप देख सकते हैं दोस्तों, अब यह सकेलर, इसके यह में नहीं है, यह दूसरा सकेलर है, और यह दूसरा सकेलर है, फिर भी हम कैसे इ आपको दिखाते हैं, देखिए यहां जो है आपको दिखाते हैं, देखिए यहां टी आर वन, ठीक है दोस्तों, यह टी आर वन जो लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, यहां भी इसमें टी आर वन, तो अब देखिए इसमें और कैसे पता लगाया हमने, देखिए यहां जो यह है ABDD से आपका इसका इसमे एक पॉइंट बताता है आप देख सकते हैं दोस्तो देखिए ठीक है जो आपका ABDD बनता है आप देख सकते हैं यहां भी आपको दिखा दें देखिए तो यहां से हमने इसको इस टांजिस्टर को निकाल करके इहां लगा दियें अब आगे देखते हैं इसको ओन करके कि यह अब मेरा पिक्चर बना यहां नहीं बना त्रीक है दोस्तो आए देखते हैं पहले भोल्टेज चेक करते हैं कि भोल्टेज यह सही बना या नहीं बना अब यहां देखते हैं अब यहां देखते हैं पीएफ सोट करने से आपका भोल्टेज नहीं बन रहा था देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों और आपका यहां भीजी एच है देखिए यहां भीजी एच भी बन गया बिल्कुल सही ओके ठीक है दोस्तों बिल्कुल ओके और आपका यह भी सब भोल्टेज चेक करा देते ह है देखिए यहां 1.2 जो वोल्ट रैम आईसी को जाता है इसको जाता है रैम आईसी यहां यह डिसी टू डिसी आईसी है और वी डिडी आप देखिए 3.3 वोल्ट आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल सही है मनें सारा वोल्ट अब आपको बन गया है दोस्तों देखिए आप देख सकते हैं इस पर जो 12 वोल्ट यहां मिल ला था 13 वोल्ट एराउंड यहां बूट बोल्ट मिलना चाहिए एक तरफ ठीक है जो एवी डिडी बनता है जिसको एवी डिडी खाते है ठीक है दोस्तों और ये जो आपका ये डायोड जो है इसमें आपको 3.3 वोल्ट मिलेगा है ठीक है और एक तरफ आपका ग्राउंड रहेगा तो आप इससे आप सूच सकते हैं आप इसको अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो है आपका 3.3 वोल्ट बनता है 12 वोल्ट से ले करके 3.3 और ये जो है आपका एक साइड में आपका लगभग 12 से 13 वोल्ट एराउंड मिलता है और एक तेरा बूस्ट वोल्ट ये बन जाता है जो आपको यहाँ देखिए 14 वोल्ट आपको सही मिल आपकी सब कुछ ओके हो गया अब आएए देखते हैं इसका पिक्टर बना या नहीं बना ठीक है दोस्तो हमने सारा बोल्ट चेक कर लिया और देख भी लिया अब इसको पिक्टर देखते हैं कैसा है देखिए दोस्तो देखिए मेरा पिक्चर भी बन गई आप देख रहें नो सिग्नल का आ रहा है बिल्कुल ओक्टे हो गया ठीक है दोस्तो चलिए आपको दोस्तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो आप कोमेंट करके हमें बता है और किस टाइप का आपकी वीडियो चाहिए अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें कोमेंट करें और बेल घंडी बजा दे ताकि आपको जो भी इस चैनल पर जो भी वीडियो नहीं आए आपको पहले नोटिफिकेशन मिल जाए ठीक है दोस्तो तो देखते रहिए दोस्तो और आपसे मेरा यही रिक्वेस्ट है कि दोस्तो आप इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें लाइक कर दें ठीक है दोस्तो फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में चलिए धन्यवाद जैहिन जै भारब